आपको सॉफ्टवेयर में किस तरीके से आप Purchase Report चेक कर सकते हैं ये बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम परचेस में जाते हैं। परचेस में आपको तीन ऑप्शन आ रहे हैं, purchase invoice, return and list. हम परचेस लिस्ट में जाते हैं। हमने जो भी परचेस क्रिएट किया होगा यहाँ आपको शो होगा। आप यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप से सर्च कर सकते हैं, date wise, purchase number wise और all records. All records means आपने जब से सॉफ्टवेयर लिया तब से लेके जो भी एंट्री की सब आएगा। मैंने ऑल रिकॉर्ड्स किया, हमारी जो भी एंट्री आपके सामने स्क्रीन में शो हो रही है। अगर आपको कोई भी परचेस को एडिट या डिलीट करना है तो आप यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। हमने यहाँ पर डबल टैप किया, जैसे ही हम डबल टैप करेंगे हमारा जो बिल है वो ओपन हो जाएगा। आपको जो भी चेंजेस करने हैं, आप चेंजेस करने के बाद नीचे आपको अपडेट का बटन दिया, आप अपडेट कर सकते हैं। Generate Barcode का अगर Generate Barcode करना है दोबारा तो Generate Barcode कर सकते हैं, या डिलीट करना है इस रिपोर्ट को तो डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये था हमारा परचेस इनवॉइस के अंदर Purchase Report. और भी रिपोर्ट देखने के ऑप्शन है परचेस के, वो है सेकंड। हम रिपोर्ट में जाते हैं, यहाँ पे Purchase Report है। Purchase Report के अंदर ऑप्शन आता है Purchase Report, जहाँ पे डिटेल में बाइफर्गेशन है। डिटेल में मीन्स आपको यहाँ पे प्रोडक्ट भी शो करेगा कि कौन से बिल के अंदर आपने क्या प्रोडक्ट परचेस किया है, उसकी वैल्यू क्या है, उसका बारकोड क्या है, सारा डिटेल आपको इस रिपोर्ट के अंदर शो करेगा। तो ये आपको दिख रहा होगा, सारे टैक्सेस वगैरह सारा बाइफर्गेशन यहाँ दिया हुआ है। तो ये इस रिपोर्ट को अगर आपको प्रिंट करना है प्रिंट कर सकते हैं, एक्सेल में एक्सपोर्ट करना है एक्सेल में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, या फिर किसी पर्टिकुलर नेम वाइज सर्च करना है तो किसी के नेम वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं। ये देखिए, ओके, थैंक यू।